नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों हिंदी से संबंधित तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये प्रैक्टिस सेट सत्रह है। मैं सोलह प्रैक्टिस सेट हिंदी के पहले ही डाल चुका हूं। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, या फिर यहाँ पर आई बटन पर भी आप उन वीडियो को देख सकते हैं क्लिक करके। तो यहाँ पर आपको तीस प्रश्न मिलने वाले हैं जो कि प्रैक्टिस सेट हैं। यहाँ पर आप आपका आकलन कर सकते हैं कि यदि इस तरीके से आपके सामने तीस प्रश्न आ जाए तो उसमें आप कितने नंबर ला सकते हैं। तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा और आज के वीडियो में आपको कितने नंबर आए, तो ये ज़रूर बताइएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो एक लाइक तो बनता है। तो यहाँ पर हिंदी के जो तीस प्रश्न है दोस्तों, इसको शुरू करने से पहले अपने पास एक कॉपी रख लीजिए या फिर कमेंट्स बॉक्स में भी आंसर दे सकते हैं। जैसे ही मैं चार विकल्प पढ़ूँ आप उसका आंसर अपनी कॉपी में या फिर कमेंट्स बॉक्स में दे दीजिएगा। यदि आप इतने समय में भी इसका आंसर नहीं दे पा रहे हैं तो वीडियो को पुश करके भी अपना आंसर अपनी कॉपी में या फिर कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, भाषा शिक्षण के माध्यम से बालक दूसरों की बात समझने और अपनी बात कहने में होते हैं असमर्थ, समर्थ, अनमने या फिर उद्दंड। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा भाषा शिक्षण के माध्यम से बालक दूसरों की बात समझने और अपनी बात कहने में समर्थ होते हैं। क्या होते हैं? समर्थ होते हैं। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। मूल्यांकन हेतु अपनाई जा सकने वाली विधियां या फिर तकनीक है निरीक्षण व साक्षात्कार, पड़ताल सूची व प्रश्नावली, समन्वित अभिलेख व सामयिकी जांच या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर मूल्यांकन हेतु अपनाए जा सकने वाली जो विधियां हैं वो निरीक्षण व साक्षात्कार है, पड़ताल सूची व प्रश्नावली है और समन्वित अभिलेख व सामयिक जांच है। यहाँ पर तीनों ही मूल्यांकन हेतु अपनाई जा सकने वाली विधियां हैं। यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, मानस का हंस के लेखक कौन है? यहाँ पर आपको बताना है मानस का हंस के लेखक कौन है। जो मानस का हंस है दोस्तों एक उपन्यास है, इस पर मैंने कल ही वीडियो बनाई थी उपन्यास के तीस प्रश्न भाग दो में, इसके दो भाग बना चुका हूँ उपन्यास के। उन वीडियो को आप देख लीजिएगा, उनके मैंने हर प्रश्न को समझाया है। उपन्यास से संबंधित ही प्रश्न वहाँ पर मिलेंगे, यहाँ पर आई बटन पर या फिर उसके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर जाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर जो मानस का हंस है दोस्तों ये उपन्यास है और यहाँ पर आपको बताना है उसका लेखक कौन है। तो मानस का हंस के लेखक है अमृत लाल नागर और मानस का हंस ये तुलसीदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास है। याद रखिएगा जो मानव का हंस है ये तुलसीदास जी की जीवन पर आधारित उपन्यास है जो कि उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुई थी। कब प्रकाशित हुई थी ये? उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुई थी। यहाँ पर एक और प्रश्न आता है, सूरदास जी की जीवनी पर आधारित कौन सा उपन्यास है? तो वो है खंजन नयन। और उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक भी अमृतलाल नागर। याद रखेगा, अमृतलाल नागर सूरदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक भी अमृतलाल नागर है और तुलसीदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक भी अमृतलाल नागर है। और यहाँ पर मानस का हंस उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ था, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, महाभोज रचना की प्रधान समस्या को उजागर करने वाले विकल्प को चुनिए। भ्रष्टाचार की समस्या, नारी समस्या, राजनीतिक समस्या या फिर मनोवैज्ञानिक समस्या। तो यहाँ पर महाभोज रचना की प्रधान समस्या को उजागर करने वाले विकल्प को हम चुनेंगे तो यहाँ पर राजनीतिक समस्या होगी। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। पवन में कौन सी संधि है? यहाँ पर आपको बताना है पवन में कौन सी संधि है, दीर्घ, गुण, यण या फिर अयादि। तो सबसे पहले हम पवन का संधि विच्छेद करेंगे। तो यहाँ पर पवन का संधि विच्छेद होता है पो धन अन, पो धन अन से बनता है पवन। और इसमें जो संधि होगी वो कौन सी संधि होगी? अयादि संधि होगी पवन में। पवित्र का संधि विच्छेद क्या होगा? अब आपको पवित्र का बताना है। पवित्र का संधि विच्छेद क्या होगा? पो प्लस वित्र, पो प्लस इत्र, प्यू प्लस इत्र या फिर पोह प्लस इत्र। तो यहाँ पर जो पवित्र का संधि विच्छेद होगा वो पो प्लस इत्र होगा और इसमें कौन सी संधि होगी? तो इसमें भी अयादि संधि होगी पवित्र में। तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। विद्यार्थी में कौन सा समास है? यहाँ पर आपको बताना है जो विद्यार्थी शब्द है इसमें कौन सा समास आएगा? अव्ययीभाव, तत्पुरुष, द्वंद्व या फिर बहुब्रीहि। तो विद्यार्थी में तत्पुरुष समास है। कौन सा समास है विद्यार्थी में? तत्पुरुष समास है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चंद्रमौली में कौन सा समास है? द्वंद्व, द्विगु, अव्ययीभाव या फिर बहुब्रीहि। तो यहाँ पर जो चंद्रमौली शब्द है इसमें बहुब्रीहि समास है। कौन सा समास है? बहुब्रीहि समास है। यहाँ पर भी हमारा जो फोर्थ वाला विकल्प रहेगा वो सही रहेगा। आख्यान, आख्यान का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। उपक्रम है, अर्वाचीन है, वृत्तांत है या फिर विज्ञान है। तो यहाँ पर आख्यान का जो पर्यायवाची शब्द है दोस्तों वो वृत्तांत होगा। और भी आख्यान के पर्यायवाची शब्द होता है जैसे कि कथा, वार्ता, कहानी, किस्सा, गल्प और वृत्तांत, ये सभी आख्यान के पर्यायवाची शब्द है। तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है आलोचना का पर्यायवाची है। यहाँ पर आपको बताना है जो आलोचना शब्द है इसका पर्यायवाची क्या होगा? सुलोचना, विवाद, समीक्षा या फिर बाध्यता। तो यहाँ पर आलोचना का पर्यायवाची शब्द होता है समीक्षा। और भी पर्यायवाची शब्द होते हैं जैसे कि समालोचन, मूल्यांकन, विवेचना, टीका टिप्पणी और आलोचन, ये सभी आलोचना के पर्यायवाची शब्द है। तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। जाति का विलोम शब्द बताइए। अब आपको जाति शब्द का विलोम बताना है। सजाति है, विजाति है, सामुदायिक है या फिर सामूहिक है। तो यहाँ पर जाति का विलोम शब्द होता है विजाति। यहाँ पर हमारा सेकंड वाला विकल्प सही रहेगा। जंगम का विलोम शब्द, आप अब आपको जंगम शब्द का विलोम शब्द बताना है। कौन सा है? स्थूल, स्थावर, स्थिर या फिर डरावना। तो यहाँ पर जंगम का विलोम शब्द होता है स्थावर। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा।
अब आपको झीना शब्द का विलोम शब्द बताना है, कौन सा होगा? पतला, गाढ़ा, मोटा या फिर हल्का। तो यहाँ पर झीना का विलोम शब्द होता है गाढ़ा। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। सायकाल गायों के चरकर लौटने का समय कहलाता है, क्या कहलाता है? संध्या, गोधूली, गोधूम या फिर गोकाल। तो यहाँ पर सायकाल गायों के चरकर लौटने का समय कहलाता है गोधूल। क्या कहलाएगा? गोधूल। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चक्र धारण करने वाला होता है चक्रेश, चक्रधर, चक्रेशु या फिर चक्रक। तो यहाँ पर चक्र धारण करने वाला कौन होता है? चक्रधर होता है। और किसने चक्र धारण किया है? भगवान विष्णु ने चक्र धारण किया है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। सेया का तद्भव रूप क्या है? यहाँ पर सेया शब्द का आपको तद्भव रूप बताना है। चारपाई, सांप, बिस्तर या फिर सेज। तो यहाँ पर सेया का तद्भव रूप होता है सेज। फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। सेया का तद्भव रूप क्या होगा? सेज होगा। उपासना में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होता है? यहाँ पर आपको बताना है जो उपासना शब्द है इसमें कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त होगा? उद, उप, अ या फिर अपि। तो यहाँ पर उपासना में उप उपसर्ग प्रयुक्त होगा। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प सही रहेगा। उज्जैनी शब्द में कौन सा उपसर्ग है? यहाँ पर आपको बताना है जो उज्जैनी शब्द है इसमें कौन सा उपसर्ग है? उप, अप, अपि या फिर उत। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है उज्जैनी शब्द में उत उपसर्ग है। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। दूर के ढोल सुहावने होना का सही अर्थ है, यहाँ पर आपको बताना है दूर के ढोल सुहावने होने का सही अर्थ क्या होगा। कुछ वस्तुएं दूर से ही अच्छी लगती है, कुछ वस्तुएं दूर से ही बुरी लगती है, दूर के ढोल की आवाज़ सुहानी होती है या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर इसका सही अर्थ होगा कुछ वस्तुएं दूर से ही अच्छी लगती है, ये दूर के ढोल सुहावने होने का अर्थ है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। दांत खट्टे करना का अर्थ इनमें से क्या है? हार जाना, हरा देना, धोखा देना या फिर बेईमानी करना। तो यहाँ पर दांत खट्टे करना का अर्थ होता है हरा देना। क्या होगा? हरा देना। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है? यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें से आपको शुद्ध शब्द को छांटना है, कौन सा है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा प्रादुर्भाव। जो सेकंड वाला विकल्प रहेगा ये शुद्ध शब्द है। निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द चुनिए, फिर आपको शुद्ध शब्द चुनना है चार विकल्पों में से। चार विकल्प में से आपको बताना है कौन सा शब्द शुद्ध है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा पहला वाला विछोह। जो विछोह शब्द है ये शुद्ध रूप है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। राम को रूप निहरती जानकी, कंगन के नग की परछाई, जाते सबे सुधि भूल रही, कर टेकी रही पल टारत नाही। उपरोक्त पद्य में कौन सा रस यहाँ पर आपको बताना है। जो आपने अभी पद्य पढ़ा इसमें आपको बताना है कौन सा रस है। वियोग श्रृंगार है, संयोग श्रृंगार है, भक्ति रस है या फिर करुण रस है। तो यहाँ पर उपरोक्त पद्य में संयोग श्रृंगार है। कौन सा रस है यहाँ पर? संयोग श्रृंगार रस है इस पद्य में। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प सही रहेगा।
जानकी जीवन को जन है जरी जाऊं सो जोह जो जाजत और ही, इसमें आपको बताना है कौन सा छंद है, सवैया, चौपाई, बरवे या फिर गीतिका। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा इस पंक्ति में सवैया छंद है। कौन सा छंद है? सवैया। पहला वाला विकल्प यहाँ पर सही रहेगा। अगला प्रश्न है, मातृभू सी मातृभू है अन्य तुलना नहीं है, आपको बताना है इस पंक्ति में कौन सा छंद है, सोरठा, सवैया, बरवे या फिर गीतिका। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है इस पंक्ति में गीतिका छंद है। कौन सा छंद है? गीतिका। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। ध्वनि मई करके गिरी कंदरा कलित कानन केली निकुंज को, उपरोक्त पद्य में कौन सा अलंकार है? यहाँ पर आपको बताना है जो उपरोक्त पद्य है इसमें कौन सा अलंकार है, अतिशयोक्ति है, लटानुप्रास है, छेकानुप्रास है या फिर वृत्त्यानुप्रास है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है उपरोक्त पद्य में वृत्त्यानुप्रास अलंकार है, फोर्थ वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? प्रताप नारायण मिश्र को, महावीर प्रसाद द्विवेदी को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को या फिर बालकृष्ण भट्ट को। यहाँ पर आपको बताना है हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो किसको माना जाता है? तो ये भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प सही रहेगा। प्रेम पच्चीसी कहानी संग्रह के रचनाकार कौन है? जो प्रेम पच्चीसी है जो कि एक कहानी संग्रह है, इसके रचनाकार आपको बताना है कौन है। प्रेमचंद है, जयशंकर प्रसाद है, अज्ञेय है या फिर यशपाल है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है प्रेम पच्चीसी जो कि कहानी संग्रह है, इसके रचनाकार है प्रेमचंद। कौन है? मुंशी प्रेमचंद। और भी दोस्तों इनकी कहानी संग्रह है जैसे कि पंच परमेश्वर हुई सोत, सज्जनता का दंड, ईश्वरी न्याय, बूढ़ी काकी, शतरंज के खिलाड़ी, ईदगाह, बड़े भाई साहब, ग्रहदाह, सुजान, भगत आत्माराम, कजाकी, पूस की रात, परीक्षा, ये सभी इनकी विख्यात कहानी है, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, त्यागपत्र जो कि एक उपन्यास है, ये किसकी रचना है? मैं पहले आपको उपन्यास के बारे में बता चुका हूँ, मैं यहाँ पर दो वीडियो बना चुका हूँ, जो कि एक वीडियो मैंने कल ही बनाई है उपन्यास के बारे में, जिस पे त्यागपत्र के बारे में भी जिक्र किया है, किसने इसकी रचना की है, कब की है, कब प्रकाशित किया है। और भी दोस्तों बहुत सारे उपन्यासकार वहाँ बताए हैं। समथिंग दो वीडियो में मैंने साठ प्रश्न कवर किए हैं जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो उन वीडियो को देख लीजिएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर यहाँ पर आई बटन पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं त्यागपत्र के बारे में भी आपको बता दूंगा। यहाँ पर देखिए जो त्यागपत्र उपन्यास किसकी रचना है ये आपको बताना है, तो ये जैनेन्द्र कुमार की है। जैनेन्द्र कुमार के उपन्यास के बारे में काफ़ी पूछा जाता है। त्यागपत्र किसकी रचना है? जैनेन्द्र कुमार की है। त्यागपत्र का प्रकाशन वर्ष कब है? तो इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ सैंतीस। देखिए त्यागपत्र है ये कब प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में प्रकाशित हुआ था। और भी इनके उपन्यास है उनके बारे में भी सुन लीजिए। परख जो कि उन्नीस सौ उनतीस में उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था परख। सुनीता उन्नीस सौ पैंतीस में, त्यागपत्र जो कि मैंने अभी बताया उन्नीस सौ सैंतीस में, कल्याणी उन्नीस सौ उनचालीस में, सुखदा उन्नीस सौ में, विवर्त उन्नीस सौ तिरपन में और व्यतीत उन्नीस सौ तिरपन में इनकी जो उपन्यास है वो प्रकाशित हुए थे। एक बार फिर सिर्फ मैं आपको उपन्यास के बारे में बता देता हूँ। परख, सुनीता, त्यागपत्र, कल्याणी, सुखदा, विवर्त और व्यतीत, ये सभी जैनेन्द्र कुमार के उपन्यास है। तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि जैनेन्द्र कुमार के जो उपन्यास है उनके बारे में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अगला और लास्ट प्रश्न है, ही तद्भव शब्द का तत्सम रूप क्या होगा। यहाँ पर जो ही शब्द है ये एक तद्भव शब्द है, इसका आपको तत्सम रूप बताना है, क्या होगा, हृदय, प्रिया, हिम या फिर हस्ती। तो यहाँ पर ही तद्भव शब्द का तत्सम रूप हृदय होगा। क्या होगा, हृदय। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। तो दोस्तों आज के जो तीस प्रश्न हैं वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि इसका अगला पार्ट चाहिए, अठारहवां प्रैक्टिस सेट चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में बता दीजिएगा। मैं जल्द ही दोस्तों इसका अगला पार्ट भी ले आऊँगा जो कि अट्ठारह प्रैक्टिस सेट के रूप में रहेगा। अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो।